Hey everyone, welcome back to new video. और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Kotlin के कुछ ऐसे keywords की जिनको आपने यूज जरूर किया होगा लेकिन उसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन शायद आपको ना हो। तो ये वीडियो होगी inline keywords के लिए, cross inline, no inline, reified and where keyword. यहाँ पर हम लोग बिल्कुल बेसिक से इसको सीखेंगे कि हम लोग इसका यूज क्यों करते हैं, किन केसेस में करते हैं और कहाँ पर नहीं करते हैं। उसके बाद हम लोग एक रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल लेंगे और उसमें इन सारे कॉन्सेप्ट्स को, इन सारे keywords को यूज करके मैं आपको एग्जाम्पल से बताऊंगा कि बेस्ट सिनेरियो क्या होता है इन keywords को यूज करने का। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं इसको स्क्रैच से।
तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे inline keyword की। inline keyword को समझने से पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि आखिर हमें इसकी ज़रूरत पड़ी क्यों, वो प्रॉब्लम क्या थी, इसको सॉल्व करने के लिए इसको लाया गया। तो प्रॉब्लम को देखने के लिए मैं यहाँ पर एक फंक्शन बनाता हूँ मैसेज नाम से, और इसको मैं सिंपली ए रिप्रेजेंट करेगा एक लैम्डा जिसका इनपुट होगा कुछ भी नहीं और आउटपुट होगा यूनिट, और मैं सिंपली यहाँ पर इसको इन्वोक कर दूंगा। मैं इस मैसेज का यूज़ करूंगा और यहाँ पर जो हमारे लैम्डा का body होगा वो होगा this is message. अगर आप इसको एग्जीक्यूट करोगे वेल यहाँ पर this is message आपको देखने को मिलेगा। बहुत ही बेसिक सा ये एग्जाम्पल है, इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं देखने को मिल रही होगी। वेल, प्रॉब्लम को देखने के लिए आपको इसके बाइट कोड को चेक करना पड़ेगा। तो चलेंगे अपने टूल्स में, यहाँ पर हमारे पास है Kotlin सो बाइट कोड, आप इसको कर लो डिकम्पाइल। यहाँ पर आप नोटिस करोगे ये आपका मेन फंक्शन है और मेन फंक्शन के अंदर हमने इन्वोक किया है मैसेज को। मैसेज का जो रिक्वायर पैरामीटर है वो है एक फंक्शन, एक लैम्डा जिसका इनपुट पैरामीटर है कुछ भी नहीं। उसको रिप्रेजेंट करने के लिए इसने यहाँ पर सबसे पहले तो नल का एक इंस्टेंस बनाया है, उसको इसने टाइपकास्ट किया है फंक्शन जीरो में। तो फंक्शन जीरो एक इंटरफेस है जो हमें यह बताता है कि जो फंक्शन है उस फंक्शन में इनपुट पैरामीटर कुछ भी नहीं है। ओवरऑल यहाँ पर एक इंस्टेंस क्रिएट हुआ जिसको टाइपकास्ट किया गया फंक्शन जीरो में, और जैसे आपने इंस्टेंस को क्रिएट किया आपने यहाँ पर मेमोरी को यूज किया। हमारे मोबाइल डिवाइसेस में बहुत ही लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं, मेमोरी बहुत ही लिमिटेड होती है और हम लोग उसका यूज ऑप्टिमल वे में करना चाहते हैं। हम लोग ये बिल्कुल नहीं चाहते कि एक लैम्डा को रिप्रेजेंट करने के लिए हम मेमोरी यूज करें, और इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए inline keyword को इंट्रोड्यूस किया गया। अगर हम लोग वापस जाएंगे अपने बेसिक inline फाइल में और मैं इस मैसेज फंक्शन को कन्वर्ट कर दूंगा एक inline फंक्शन में, उसको करने के लिए आपको यहाँ पर यूज करना पड़ेगा inline keyword का। और अगेन मैं इसके बाइट कोड को डिकम्पाइल करूंगा तो आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आप नोटिस करोगे जो हमने body भेजी थी यहाँ पर इस मैसेज के अंदर ये मेरी body रही है, सिंपली है प्रिंट दिस इज मैसेज. तो अगर आप इसको ध्यान से देखो तो यहाँ पर हुआ क्या है, वो फंक्शन जीरो का इंस्टेंस तो अब नहीं बन रहा है, दैट मीन्स हमारा मेमोरी नहीं कंज्यूम हो रहा है उस फंक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए। बजाय इसके जो हमारा body है ये यहाँ पर कट होकर पेस्ट हो जा रहा है। तो इससे हुआ क्या, हमारा जो मेमोरी कंजम्पशन था वो बच गया। जो हमारा इस inline function का body था इसको इसने कट किया है और जहां पर हमने इसको कॉल किया है वहां पर ले जाकर पेस्ट कर दिया है। अब इसकी body क्या होगी, वेल ए यहाँ पर क्या है, एक फंक्शन है, फंक्शन की body होती है, वो body को मैंने यहाँ पर दिया है। अब जब मैं इसको इन्वोक करूंगा दैट मीन्स ये अपने body को एग्जीक्यूट करेगा। तो body हमारी क्या है, ये है। दैट मीन्स अल्टीमेटली ये जो प्रिंट दिस इज मैसेज है ये body बनी मैसेज inline function की, और इसी को ये सिंपली कट करेगा और जहां पर मैं इसको कॉल कर रहा हूँ, मेन मतलब कॉल कर रहा हूँ, यहाँ पर पेस्ट कर देगा।
तो inline function यही करता है। इसको आप किन केसेस में यूज़ करोगे? inline keyword का यूज़ आप तभी करना जब आप अपने फंक्शन में लैम्डास को पास कर रहे हो, क्योंकि लैम्डा को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग फंक्शन जीरो का इंस्टेंस बनाते हैं या फिर फंक्शन वन का इंस्टेंस बनाते हैं जो कि मेमोरी कंज्यूम करता है। अगर ये लैम्डा नहीं होगा तो वो जो फंक्शन का इंस्टेंस है वो नहीं बनेगा, तो उस केस में आपका जो मेमोरी है वो कंज्यूम नहीं होगा, तो आपको उस केसेस में inline function का यूज नहीं करना चाहिए। अल्टीमेटली inline करता क्या है, अपने बॉडी को कट करता है, जहां पर आप इसको कॉल करते हो वहां पर सिंपली पेस्ट कर देता है। लेकिन ये कॉपी पेस्टिंग में एक प्रॉब्लम है, अब वो प्रॉब्लम क्या है उसको हम लोग यहाँ पर देखते हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पर अगेन इस मैसेज को इन्वोक करूंगा और यहाँ पर इसके बॉडी में भेजूंगा दिस इज सेकेंड मैसेज. यहाँ पर कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी, अगर आप इसको एग्जीक्यूट करोगे तो दोनों मैसेज आपको प्रिंट होता हुआ दिखेगा। तो वेल मैं आपको दिखाता हूँ ये, तो यहाँ पर दोनों मैसेज आपको दिख रहा है। लेकिन क्या हो अगर मैं यहाँ पर रिटर्न कीवर्ड को यूज कर लूँ, तो जैसा मैंने आपको बताया है inline function क्या करता है, कॉपी पेस्ट वाला काम करता है। अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करूंगा तो यहाँ पर दिस इज मैसेज आपको देखने को मिलेगा। कॉपी पेस्टिंग अगर आप काम कर रहे हो तो अल्टीमेटली आपको देखने में ये जो रिटर्न है ये ऐसा लग रहा है कि ये इस मैसेज फंक्शन का रिटर्न है, मतलब एक लोकल रिटर्न है। लेकिन अल्टीमेटली जब आप इसको कट करके मेन में पेस्ट कर दोगे तो मेन जब एग्जीक्यूट होना स्टार्ट होगा तो ये रिटर्न कीवर्ड को इनकाउंटर करेगा। तो रिटर्न कीवर्ड जैसे इनकाउंटर करेगा ये वहीं से रिटर्न हो जाएगा। दैट मीन्स आपका जो कोड है वो यहीं तक एग्जीक्यूट होगा, यहाँ पर कभी पहुंचेगा ही नहीं। तो इसको हम लोग बोलते हैं लोकल रिटर्न। लोकल रिटर्न क्या होता है और नॉन लोकल रिटर्न क्या होता है, इसको समझने के लिए एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। तो मान लो मैं यहाँ पर एक फंक्शन बनाता हूँ ए नाम से और मैं यहाँ पर रिटर्न करता हूँ। तो ये, ये रिटर्न जो है ये इस फंक्शन के स्कोप के अंदर है। दैट मीन्स जब भी आप इस ए फंक्शन का यूज़ करोगे तो ये आपके एग्जीक्यूशन को कभी स्टॉप नहीं करेगा, क्योंकि जो रिटर्न है वो इस ए फंक्शन का रिटर्न है, मतलब एक लोकल रिटर्न है फंक्शन ए का। लेकिन अगर यही रिटर्न मैं डायरेक्टली यहाँ पर यूज कर लूँ, जैसा हम लोग inline function में हेल्प से कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये रिटर्न अब किसका हो गया, ये मेन का हो गया। हमें देखने में ये रिटर्न किसका लग रहा है, मैसेज का, जो कि एक inline function है, लेकिन अल्टीमेटली ये बन किसका जा रहा है, ये बन जा रहा है मेन फंक्शन का। तो जब हमें मैसेज में हमने रिटर्न का यूज किया तो हमें देखने में ये लगा मैसेज का लोकल रिटर्न, लेकिन अल्टीमेटली जब इसको कट पेस्ट करोगे आप तो ये रिटर्न बन जाएगा एक नॉन लोकल रिटर्न, वो होगा मेन फंक्शन का। और इसको प्रिवेंट करने के लिए, मतलब नॉन लोकल रिटर्न को प्रिवेंट करने के लिए हमें दिया गया है कीवर्ड, जिसको हम लोग बोलते हैं क्रॉस inline. तो चलिए अब crossinline का यूज हम लोग करते हैं। तो वेल उसको यूज करने के लिए बहुत ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं हमें लगाना पड़ेगा, हमें यहाँ पर सिंपली यूज करना है crossinline keyword. तो अब आप देखोगे कि ये हमसे बोल रहा है कि भाई जो रिटर्न आप दे रहे हो वो किसका है, वो लोकल है कि नॉन लोकल है। तो अगर आपने crossinline का यूज कर लिया तो दैट मीन्स अब आप जो रिटर्न करोगे वो हमेशा आपका लोकल रिटर्न होगा, जो कि मैसेज inline function का होगा इस केस में। अगर मैं इसको यहाँ पर यूज करूंगा तो ये एक्सप्लिसिटली बताएगा कि जो आप रिटर्न कर रहे हो वो इस मैसेज का रिटर्न है, ये जो रिटर्न है ये नॉन लोकल कभी भी अब हो ही नहीं सकता। यही प्रिवेंट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं crossinline का। अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करूंगा तो आपको अब दोनों मैसेज देखने को मिलेंगे, ठीक है, क्योंकि हमारा जो रिटर्न मैसेज है वो अभी बन चुका है एक लोकल रिटर्न, इसलिए हम लोग यूज करते हैं crossinline का। अब noinline का यूज हम लोग कब करते हैं? वेल noinline का यूज तो यार नाम से मालूम पड़ रहा है, जब आप इस फंक्शन को inline नहीं करना चाहते, इस ए को आप रिप्रेजेंट करना चाहते हो एक फंक्शन के तौर पे, उस केस में आप यूज़ करोगे यहाँ पर noinline का। दैट मीन्स जो भी हमारे एक फंक्शन के प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो सारे प्रॉपर्टीज़ आपको इस ए में मिलेंगे। तो अब जो आप रिटर्न करोगे ये बाय डिफ़ॉल्ट ही क्या होगा, एक लोकल रिटर्न होगा, क्योंकि फंक्शन में जो रिटर्न होता है वो लोकल ही रिटर्न होता है। तो यहाँ पर आपका रिटर्न जो लोकल से नॉन लोकल होता था वो बच जाएगा और एक्सप्लिसिटली ये एक फंक्शन की तरह ट्रीट किया जाएगा। तो ये है हमारा inline keyword, cross inline keyword, no inline keyword. ठीक है, ये बिल्कुल बेसिक सा एग्जांपल है। तो किसी भी फंक्शन को inline में कन्वर्ट करने से पहले आपको ये भी ध्यान में रखना है कि जो आपका लैम्डा है उस लैम्डा का जो बॉडी है वो छोटा से छोटा हो, तभी आप उस फंक्शन को कन्वर्ट करो एक inline फंक्शन में। अगर आप ऐसा नहीं करते और आपका जो लैम्डा का बॉडी है वो काफ़ी बड़ा होता है तो यहाँ पर कोड की कॉपी पेस्टिंग होती है। तो अगर आप इस inline function मैसेज को बार बार कॉल करोगे तो हर बारी वो कोड को कॉपी पेस्ट करेगा और ये भी आपके परफॉर्मेंस के लिए अच्छा नहीं है। आपको यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान में रखनी होगी कि जो भी फंक्शन को आप inline फंक्शन बना रहे हो उसका जो लैम्डा है वो लैम्डा का जो बॉडी होने वाला है वो छोटा रहे, ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। Inline keyword, cross inline और noinline keyword को समझ लिया है। अब हम लोग यहाँ पर एक थोड़ा सा रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल लेते हैं और उसमें देखते हैं कैसे इन सब का यूज़ करते हैं, और वहाँ पर हम लोग ये भी सीखेंगे reified कीवर्ड क्या है, where कीवर्ड क्या है और कैसे हम लोग इनका यूज़ करते हैं और कब करते हैं। तो चलते हैं अपने इस सेकेंड Kotlin फाइल में। यहाँ पर मेरे पास है एक सील्ड क्लास, तो मैंने यहाँ पर कुछ सेटअप ऑलरेडी कर रखा है। तो ये हमारा रहा एक सील्ड क्लास वीडियो नाम से, जिसके सब क्लासेस हैं programming, कुकिंग और ट्रैवल। इसका टाइटल है और ड्यूरेशन है, और इसके लिए मैंने यहाँ पर एक लिस्ट को तैयार कर रखा है अपने मेन फंक्शन में। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक फंक्शन बनाऊंगा जो कि हमें फंक्शनलिटी प्रोवाइड करेगा इस वीडियोस की लिस्ट को फिल्टर करने की बेस्ड ऑन their type. तो टाइप के बेस पर हम इस वीडियोस की लिस्ट को फिल्टर करेंगे। तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक फंक्शन को बनाऊंगा। तो ये फंक्शन एक inline फंक्शन होगा और यहाँ पर ये एक जेनरिक फंक्शन होगा जिसको हम लोग टाइप टी के नाम से जानेंगे, और इसका जो नाम होगा वो होगा फिल्टर। ओके, और इसका जो इनपुट होगा वो होगा इस वीडियोस की लिस्ट। तो यहाँ पर मुझे भेजना होगा उसकी लिस्ट को। इसका जो रिटर्न टाइप होगा वो होगा लिस्ट ऑफ टाइप टी, और यहाँ पर मैं इस वीडियोस की लिस्ट को यूज़ करूँगा और यहाँ पर कॉल कर दूंगा फिल्टर इस इंस्टेंस। और यहाँ पर इसकी रिक्वायरमेंट होती है कि किस टाइप के बेस पर आप इसको फिल्टर करना चाहते हो। तो मैं चाहता हूँ टाइप टी के बेस पर, लेकिन यहाँ पर जो टाइप टी है ये हमें अवेलेबल नहीं होगा इस फंक्शन की बॉडी के अंदर। ठीक है, तो जेनरिक टाइप्स जो होते हैं वो रन टाइम पर आपको अवेलेबल नहीं होते आपके फंक्शन की बॉडी के अंदर। तो इसको एक्सेसिबल बनाने के लिए रन टाइम पर हम लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं एक स्पेशल कीवर्ड का, जिसको हम लोग बोलते हैं reified. और reified यूज़ करते ही आपका जो यहाँ पर टी है ये एक्सेसिबल है रन टाइम पर इस फंक्शन की बॉडी के अंदर। तो reified का यूज़ आप कब करोगे?
जब आपको टाइप की रिक्वायरमेंट होगी अपने फंक्शन की बॉडी के अंदर, ये जेनरिक्स के साथ ही हम लोग इसका यूज़ करते हैं। और मेक श्योर करो जब आप reified का यूज़ कर रहे हो तो ये inline के साथ ही यूज़ हो सकती है। अगर आप इसको यहाँ से रिमूव कर दोगे तो reified यूज़ नहीं कर सकते, हमेशा ये यूज़ होगा inline के साथ। और सिंपली मैं इसको रिटर्न कर दूंगा। तो अब हम लोग यहाँ पर इस फिल्टर फंक्शन का यूज़ करेंगे। तो फिल्टर, यहाँ पर आपको टाइप भेजना होगा जिसके बेस पर आप इस फील्ड लिस्ट को फिल्टर करना चाहते हो। तो मैं चाहता हूँ programming के बेस पर, ठीक है। तो जितने भी हमारे programming के यहाँ पर आइटम्स होंगे वो हमें यहाँ पर मिल जाएंगे। और सिंपली आपको यहाँ पर उसकी लिस्ट भेजनी पड़ेगी और इसको आप कर लो यहाँ पर प्रिंट। तो प्रिंट करने के लिए मैं यहाँ पर सिंपली एक वेरिएबल बनाऊंगा जिसका मैं नाम दूंगा फिल्टर और इसको मैं यहाँ पर कर लूँगा प्रिंट, ठीक है, फिल्टर डॉट टू स्ट्रिंग। और सिंपली आप इसको अगर एग्जीक्यूट करोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि हमारे पास इस लिस्ट में दो ऐसे आइटम हैं जो programming के हैं और वो आपको यहाँ पर फिल्टर होकर मिल जाएगा। तो इस फंक्शन को क्रिएट करने के दौरान हमने क्या सीखा? वेल, हमने सीखा कि reified keyword क्या होते हैं और किन केसेस में हम इनका यूज़ करते हैं और इनका यूज़ किसके साथ हम कर सकते हैं। तो इनका यूज़ आप किसके साथ कर सकते हो? केवल और केवल inline फंक्शन के साथ। और कहीं भी आपको reified यूज़ करोगे तो आपको वहाँ पर कंपाइल टाइम पर ही एरर देखने को मिलेगी। तो reified keyword का यूज़ केस I think आपको समझ में आ चुका होगा। हम लोग यहाँ पर एक और फंक्शनलिटी को इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि जो हमारा ये लिस्ट ऑफ वीडियोस है इस पे हम ट्रांसफॉर्मेशन को अप्लाई कर पाएँ। तो उसको करने के लिए हम लोग यहाँ पर एक और inline फंक्शन बनाएंगे, इसका हम लोग नाम देंगे अप्लाई ट्रांसफॉर्मेशन। और इसके अंदर सबसे पहले तो आपको वीडियोस की लिस्ट भेजनी पड़ेगी। उसके बाद आपको यहाँ पर एक फंक्शन भेजना पड़ेगा, एक लैम्डा भेजना पड़ेगा जिसकी हेल्प से आप ट्रांसफॉर्मेशन को अप्लाई करोगे। तो उसको करने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा noinline का। मैं इसको inline नहीं करना चाहता और इसका मैं नाम दूंगा ट्रांसफॉर्मेशन, ओके। और इसका जो इनपुट होगा वो होगा एक वीडियो और जो इसका आउटपुट होगा वो होगा एक वीडियो, क्योंकि हम लोग वीडियो को ही ट्रांसफॉर्म करेंगे और उस ट्रांसफॉर्म वीडियो को ही हम वापस करेंगे। तो ये रहा हमारा इस फंक्शन का पैरामीटर और उसका रिटर्न टाइप। तो जो हमारा लास्ट पैरामीटर होगा वो होगा ऑन कंप्लीट। अगर सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा तो मैं इस फंक्शन को सिंपली कर दूंगा इन्वोक, ठीक है। इसका जो इनपुट पैरामीटर होगा वो होगा लिस्ट ऑफ वीडियो। और मैं चाहता हूँ जो हमारा ऑन कंप्लीट फंक्शन है इसका जो रिटर्न हो वो लोकल रिटर्न हो। तो इसको लोकल रिटर्न बनाने के लिए हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे crossinline का। वेल, इसको मैंने आपको ऑलरेडी समझा रखा है। और बस ये हमारा फंक्शन रहा, इसके कुछ पैरामीटर्स हैं। अब हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे हमारे वीडियोस की लिस्ट को, मैप कॉल करेंगे और मैप के अंदर सिंपली ट्रांसफॉर्मेशन भेज देंगे, ठीक है। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते, ये कंफ्यूजिंग लग रहा है, तो आप यहाँ पर मैप का यूज़ करो और सिंपली आप इस ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर हम अपने उस वीडियो को भेज दो, ठीक है। ये भी आपका वही काम करेगा। सो हमें यहाँ से क्या रिटर्न होगा? हमें यहाँ से रिटर्न होगा लिस्ट ऑफ वीडियोस जिनमें ट्रांसफॉर्मेशन अप्लाई हो चुका है। तो इसको हम लोग यहाँ पर एक वेरिएबल we में रखेंगे और इन्वोक करेंगे अपने ऑन कंप्लीट को और सिंपली इसमें पास कर देंगे इसकी लिस्ट को, ठीक है।
तो ये हुआ हमारा अप्लाई ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन। तो इसको एक बार फिर से समझते हैं। देखिए, अप्लाई ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन एक inline फंक्शन है जिसके अंदर हम लोग पास कर रहे हैं अपने वीडियोस की लिस्ट को, और यहाँ पर हमारे पास एक फंक्शन है ट्रांसफॉर्मेशन, जो कि बेसिकली एक्चुअली में उस लिस्ट में ट्रांसफॉर्मेशन कर रहा है। noinline यूज करते ही ये जो आपका ट्रांसफॉर्मेशन फंक्शन है ये एक एक्चुअल फंक्शन की तरह ट्रीट होगा। दैट मीन जो इसका एग्जीक्यूशन होगा वो बिल्कुल एक फंक्शन की तरह होगा। यहाँ से यदि आप कुछ भी रिटर्न करोगे तो वो एक लोकल रिटर्न होगा जो कि होगा अप्लाई ट्रांसफॉर्मेशन का। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने इस फंक्शन को बनाया noinline, और क्यों बनाया वो मैंने आपको समझा दिया। crossinline मैंने इसको इसलिए बनाया कि मैं इसके जो रिटर्न है उसको प्रिवेंट करना चाहता हूँ, मैं इसको नॉन लोकल रिटर्न नहीं बनने देना चाहता, इसलिए मैंने यहाँ पर यूज़ किया crossinline का। ठीक है, और सिंपली इनका यूज़ करके मैंने सबसे पहले ट्रांसफॉर्मेशन किया, उसके बाद ऑन कंप्लीट का यूज़ करके मैं सिंपली इस ट्रांसफॉर्म्ड लिस्ट को भेज दिया अपने ऑन कंप्लीट वाले फंक्शन में। अब इसका यूज़ हम लोग करेंगे यहाँ पर। तो मैं यूज़ करूँगा अप्लाई ट्रांसफॉर्मेशन का। यहाँ पर आपको वीडियोस की लिस्ट भेजनी होगी, उसके बाद आपको यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन लिखना होगा। तो ट्रांसफॉर्मेशन लिखने के लिए आपको यहाँ पर मिल रहा क्या रहा है, वेल हमारा जो इनपुट है वो एक वीडियो है, तो हमें यहाँ पर वीडियो मिल रहा है। अब ये वीडियो हमारे पास तीन तरीके से हो सकते हैं। इस वीडियो का जो टाइप है वो हो सकता है कि ये programming हो, या फिर हो सकता है ये कुकिंग, या फिर ट्रैवल हो। ठीक है, तो मैं यहाँ पर तीनों केसेस को यूज़ करता हूँ। एंड यहाँ पर जो हमारा वीडियो है इसका मैं बनाऊंगा कॉपी और इसके टाइटल को मैं थोड़ा सा यहाँ पर मॉडिफाई करूँगा। तो इट का जो टाइटल है वो मैं यूज़ करूँगा, प्लस इसमें मैं ऐड कर दूंगा ट्रांसफॉर्म्ड, तो आपको समझ में आएगा कि ये एक्चुअली में ट्रांसफॉर्म हुआ है। दैट्स इट. तो ये हमारा हुआ सिंपल सा programming के लिए, यही चीज़ होगी हमारे ट्रैवल के लिए, बिल्कुल यही चीज़ होगी हमारे कुकिंग के लिए। तो ये हुआ हमारा ट्रांसफॉर्मेशन। ओके, लास्ट थिंग हमें जो करनी है वो करनी है ऑन कंप्लीट को कॉल। तो ऑन कंप्लीट के अंदर आपको यहाँ पर मिल रहा है लिस्ट ऑफ वीडियोस। तो मैं यहाँ पर इस लिस्ट ऑफ वीडियोस में इटरेशन करूँगा और जो भी हमारा ट्रांसफॉर्मेशन है उसको मैं आपको यहाँ पर प्रिंट एल एन की हेल्प से दिखाऊंगा। सो इट जो भी है इसको मैं सिंपली टू स्ट्रिंग में कर दूंगा कन्वर्ट। ठीक है, एक एक करके आपका जो भी ट्रांसफॉर्म चीज़ें हुई हैं उनको आप यहाँ पर देख सकते हो। अगेन मैं इसको एग्जीक्यूट करूंगा इस मेन फंक्शन को, तो आपको यहाँ पर चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आप रिजल्ट को देख सकते हो। तो ये हमारा पहले वाला रिजल्ट है जिसपे हमने फिल्टर बाय टाइप किया था programming के बेस पर। उसके बाद आपका जो रिजल्ट है ये ट्रांसफॉर्मेशन का रिजल्ट है, जिसमें आप देख सकते हो जितने भी हमारे टाइटल हैं सब में यहाँ पर हम लोगों ने ट्रांसफॉर्म को अपेंड कर दिया है। तो ये रहा हमारा सेकेंड फंक्शनलिटी। तो हम लोग यहाँ पर एक और फंक्शनलिटी को इंट्रोड्यूस करने वाले हैं। वो फंक्शनलिटी होगी वीडियो प्लेएबल, मतलब एक वीडियो है जिसको आप प्ले कर सकते हो। तो उसको प्ले करने के लिए हम लोग यहाँ पर एक क्लास बनाएंगे, इसका हम लोग नाम देंगे वीडियो प्लेएबल। और ये क्लास जो होगा ये एक जेनेरिक क्लास होगा, ठीक है। और इसके अंदर हमारे पास एक फंक्शन होगा प्ले वीडियो।
और यहाँ पर हम लोग पास करेंगे एक list list of type T. All right, अब हम हम बेसिकली इस लिस्ट के जितने भी हमारे आइटम्स हैं उनको एक एक करके प्ले करेंगे, लेकिन हम ये चाहते हैं कि जो हमारा टाइप टी है ये रिस्ट्रिक्ट हो, ये केवल और केवल वीडियो के सब टाइप्स को ही यहाँ पर कंज्यूम कर पाए। जैसे यहाँ पर हमारे पास वीडियो एक सील्ड क्लास है, इसके सब टाइप्स हैं programming, कुकिंग, ट्रैवल, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि ये जो हमारा क्लास है, ऑल्दो ये जेनरिक है, लेकिन इसमें आप केवल और केवल वीडियो के सब टाइप को ही पास कर पाओ। तो ऐसा करने के लिए हम लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं where T is a sub class of video. आपने ये चीज़ कर दी तो आपने ये यहाँ पर बता दिया कि आपका जो टाइप है भाई, वो टाइप केवल और केवल वीडियो का सब टाइप ही हो सकता है और कोई जेनरिक का यूज़ आप नहीं कर सकते इसके साथ, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम सिंपली लिस्ट में करते हैं इटरेशन फॉर ईच की हेल्प से, और सबसे पहले मैं इसका टाइप चेक करूँगा। अगर ये टाइप हमारा होगा programming का तो हम कुछ यहाँ पर करेंगे, डुप्लीकेट करेंगे इसको। यहाँ पर हमारे पास है ट्रैवल और हमारे पास है कुकिंग, ठीक है। और सिंपली मैं यहाँ पर एक मैसेज को प्रिंट कर दूंगा, प्रिंट, और इसमें प्रिंट क्या होगा, इट का टाइटल, और इसमें मैं अपेंड कर दूंगा प्लेड, और बिल्कुल यही सबके लिए होगा। तो मैं सिंपली इसको कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा और यहाँ पर इसके अंदर मैं, ठीक है। तो ये हमारा वीडियो ट्रैक है जिसको हमने यहाँ पर प्ले कर दिया है, और अब हम लोग इसका यूज़ करेंगे। तो इसका यूज़ करने के लिए सबसे पहले तो हमें यहाँ पर जाना होगा, एक बनाना होगा वीडियो प्लेएबल। अगर मैं यहाँ पर वीडियो के अलावा कुछ भी देता हूँ, लाइक मैं स्ट्रिंग देता हूँ, तो यहाँ पर एरर होगी, क्योंकि मैंने बता रखा है कि जो हमारा जेनरिक टाइप होगा वो वीडियो का सब क्लास हो सकता है और कोई चीज़ नहीं हो सकता। तो उस केस में यहाँ पर मैं क्या पास कर सकता हूँ, मैं केवल पास कर सकता हूँ, जैसे मुझे पास करना है programming, तो ये आप पास कर सकते हो। आप यहाँ पर ट्रैवल पास कर सकते हो, आप यहाँ पर कुकिंग को पास कर सकते हो, लेकिन कुछ और पास नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसको जेनरिक टाइप को रिस्ट्रिक्ट करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं where कीवर्ड का। अब सिंपली इस वीडियो को हम लोग प्ले भी कर लेते हैं। तो वीडियो को प्ले करने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे वीडियो प्लेएबल, प्ले वीडियो। अब लिस्ट ऑफ वीडियोस अगर आपको भेजनी है तो क्या भेजोगे, आप वीडियोस भेजोगे जो हमने यहाँ पर टॉप पर बनाया हुआ है। Okay, required list of video programming, लेकिन हम भेज क्या रहे हैं लिस्ट ऑफ वीडियो। तो हम एक काम करते हैं, हम इसको programming ना भेजकर हम इसको वीडियो ही भेज देते हैं और ये एग्जीक्यूट होगा, क्योंकि वीडियो और उसके सब क्लासेस हम लोग यहाँ पर भेज सकते हैं। अगर आप इसको एग्जीक्यूट करोगे तो आपको सारे ट्रैक्स प्ले होते हुए दिखेंगे, ठीक है। तो ये हमारा जितने भी ट्रैक्स हैं वो यहाँ पर प्लेएबल हैं। वन मोर थिंग, जो चीज़ हमने यहाँ पर की where कीवर्ड का यूज़ करके, वही चीज़ हम लोग reified में भी कर सकते हैं। तो उस केस में करने के लिए हमको यहाँ पर सिंपली कॉलन का यूज़ करना पड़ेगा और वो क्लास भेजनी पड़ेगी जिसके सब टाइप को आप यहाँ पर अलाउ करोगे। तो ये आप reified कीवर्ड के साथ भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये रहा हमारा वीडियो। इस वीडियो में हमने कवर क्या किया, हमने keywords के बारे में जाना, inline, cross inline, no inline, reified, where, और कैसे इनका यूज़ करते हैं, कब इनका यूज़ करते हैं। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो। अगर ऐसा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, इस वीडियो को शेयर करो, क्योंकि मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे हैं इन टॉपिक्स पर, लेकिन सब जगह पर थोड़े थोड़े एक्सप्लेनेशन देकर इसको आगे बढ़ गए हैं वो लोग। तो ये वीडियो उनके लिए है जिनको इस चीज़ से बहुत डर लगता है। वो लोग noinline देख के डर जाते हैं, वो लोग inline देख के डर जाते हैं, crossinline देख के डर जाते हैं कि क्या ही चीज़ है ये। बट अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखी तो आपको ये पता चल गया होगा ये बहुत ही बेसिक से चीज़ें हैं, ये आपके कोडिंग को इन्हेंस करते हैं कि आपके जो कोडिंग करने का स्टाइल है वो आप ऐसा नहीं है कि केवल आप फीचर को बनाकर छोड़ देते हो, आप उसमें परफॉर्मेंस को भी देखते हो, उसमें कैसे हम लोग और इसको ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं कोड को, ये सब आप देखते हो। तो उन सब केसेस में आपको इन सारे keywords का यूज़ करना पड़ेगा। Hope you like this video. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में जहाँ पर कुछ और चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए बाय।